नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Rakesh baloda jhunjhunu पे स्वागत है। तो आज जो अपनी EMRS की जो क्लासें चल रही थी उसमें अपन जो EMRS की सेकंड क्लास है, जो EMRS है, EMRS एकलव्य मॉडल वाली, उसमें जो सेकंड क्लास है फर्स्ट यूनिट की, तो उसमें अपन बात करेंगे जो social एंड हिस्टोरिकल जो फाउंडेशन ऑफ लाइब्रेरी यानी कि पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में जो सामाजिक और पुस्तकालय का जो ऐतिहासिक विकास है क्या रहा। तो सामाजिक के बारे में अपन कल पढ़ चुके हैं कि पुस्तकालय एक सामाजिक संस्था है जो सभी धर्मों को अपनी जो सेवाएं हैं वो प्रोवाइड कराती है। सारे जो किस किस प्रकार की सेवाएं प्रोवाइड कराती है वो कल के वीडियो में अपन बात कर ली थी। आज के वीडियो में अपन बात करेंगे विश्व में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा का विकास यानी कि ऐतिहासिक मुद्दा, और इसके बाद अपन बात करेंगे भारत में ऐतिहासिक कि पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में सबसे पहले कहाँ से शुरुआत हुई, कैसे कैसे हुई, क्या क्या हुआ। तो इस प्रकार की बातें अपन करेंगे क्योंकि अपन टॉपिक वाइज टॉपिक लेंगे और आज आपके लिए भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं वो भी लास्ट में मैंने ऐड किए हैं। तो क्लासें एक दिन छोड़ के हो सकती हैं, दो दिन छोड़ के हो सकती हैं, लेकिन जो टॉपिक आएगा उसमें आपका पूरा निचोड़ आ जाएगा उस टॉपिक का। इस प्रकार अपन धीरे धीरे, एग्जाम की डेट नहीं आती है वैसे अपन एक दो दिन छोड़ छोड़ के टॉपिकों को करेंगे, साथ साथ में टेस्ट पेपर को, साथ साथ में अपन टेस्ट पेपर हैं उनको भी करने की कोशिश करेंगे, ताकि टेस्ट पेपर भी मैंने अपलोड कर दिए हैं वहाँ पे, तो उनको भी आप देख सकते हैं। टेस्ट पेपर में क्या होगा मैं बीच में से आपको बता दूंगा थोड़ा। तो अपन स्टार्ट करते हैं यानी कि विश्व में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा, क्योंकि विश्व में आपको पता है कि पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा का सर्वप्रथम प्रादुर्भाव हुआ। भारत में तो बहुत सालों बाद पुस्तकालय विज्ञान शिक्षा प्रारंभ हुई, उससे पहले तो विश्व में पुस्तकालय अधिनियम भी बन चुके थे। तो अपन बात करते हैं विश्व में थोड़ा पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा, और अपन विश्व में वहीं पे बात करेंगे कि भारत ने जिनसे कुछ सीखा और जहां से भारत में क्या है कि पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा को विकास करने के लिए व्यक्ति आए थे। तो अपन सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं यहाँ पे कि विश्व में, विश्व में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा, विश्व में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा को बढ़ाने का प्रयास आधुनिक पुस्तकालयों के जनक। पहला पॉइंट तो यहाँ पे आपका क्लियर होता है कि आधुनिक पुस्तकालयों का जनक किसे कहा जाता है, तो मेलविन डेवी को। किसको कहा जाता है? मेलविन डेवी को। यानी कि विश्व में सर्वप्रथम पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा को बढ़ाने का प्रयास किसने किया था, तो आधुनिक पुस्तकालय के जनक मेलविन डेवी ने किया था, जिन्होंने सर्वप्रथम, जिन्होंने सर्वप्रथम अमेरिका के कोलंबिया नामक शहर में, इसको ध्यान रख लेना, ये एक बार आपका पूछा गया है कि कोलंबिया नामक शहर, तो अमेरिका के कोलंबिया नामक शहर में एक पुस्तकालय विज्ञान हेतु सर्वप्रथम संस्थान, प्रथम संस्थान याद रखना, सर्वप्रथम संस्थान school of the library economy, school of the library economy, इसके नोट्स बनाते रहना भाई साथ साथ, क्योंकि आपको पता है कि अभाव है सिस्टम का। तो school of the library economy की स्थापना की थी कब, 5 जनवरी सन अठारह सौ सत्तासी में। यानी कि जो पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में जो प्रथम संस्थान है जहां पे क्या करवाया जाता है, प्रशिक्षण करवाया जाता है, वो किसने स्थापित किया था, तो मेलविन डेवी ने। और मेलविन डेवी ने कब प्रारंभ किया? 5 जनवरी सन अठारह सौ सत्तासी में इसकी स्थापना की थी। और कहाँ पे की थी? तो अमेरिका के कोलंबिया नामक शहर में। कहाँ पे? अमेरिका के कोलंबिया नामक शहर में इसकी स्थापना की थी। अब अपन थोड़ा सा और बात कर लेते हैं इसके नीचे, इसमें क्या था संस्थान में? तो इस संस्थान में यानी कि इस संस्थान में एकमात्र संस्थान था जो कि पुस्तकालय कर्मचारी हेतु क्या करता था? प्रशिक्षण का कार्यक्रम करता था, यानी कि प्रशिक्षण का कार्यक्रम आयोजन करता था। अब आप बताओगे कि भारत में प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजित करने वाला संस्थान कौन सा था? मेरे को कमेंट करके बताओगे, क्योंकि भारत के एक राष्ट्रीय पुस्तकालय से पहले यानी कि अपन बात करें इंपीरियल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया में एक पुस्तकालय अध्यक्ष थे जो प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन करवाया करते थे, उनका क्या नाम था? बाद में जब भारत आज़ाद हुआ तो उस समय वो जो लाइब्रेरियन है, पुस्तकालय अध्यक्ष हैं, वो पाकिस्तान में चले गए थे, तो उनका नाम बताना आपको। अपन आगे बात कर लेते हैं कि मेलविन डेवी, यानी कि मेलविन डेवी महोदय ने आधुनिक पुस्तकालयों को विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है और इनके द्वारा सन अठारह सौ छिहत्तर में पुस्तकालय हेतु सबसे लोकप्रिय वर्गीकरण पद्धति लोकप्रिय वर्गीकरण पद्धति बनाई थी। कौन सी? डीडीसी, डेवी डेसिमल क्लासिफिकेशन। अब कई बच्चे बोलते हैं सर आप इसको लोकप्रिय वर्गीकरण पद्धति क्यों बोलते हो, इसके बाद तो बहुत सारी वर्गीकरण पद्धतियां हैं जैसे डीडीसी है या अपन बात करें एससी है, एससी है, सीसी है, इनको आप लोकप्रिय क्यों नहीं बोलते? तो आपको पता होगा कि डीडीसी के अब तक कुल लगभग तेईस संस्करण हैं वो आपके प्रकाशित हो चुके हैं। और बात करें डीडीसी में किस प्रकार के अंकन का प्रयोग किया गया, शुद्ध अंकन का। लेकिन डीडीसी का अब तक लगभग 30 से 35 भाषाओं में क्या किया जा चुका है, अनुवाद किया जा चुका है। इसलिए क्या है, एक आपकी लोकप्रिय वर्गीकरण पद्धति है। क्या है कि लोकप्रिय वर्गीकरण पद्धति है और इसमें से 100% एग्जाम में 3 या 4 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 3 या 4 क्वेश्चन आते हैं, वो ध्यान रखना, प्रैक्टिकल के नहीं आते। जो पहली बार एग्जाम दे रहे हैं बच्चे वो थोड़ा ध्यान रखना, प्रैक्टिकल के नहीं आते, थ्योरी के आते हैं कि किसने वर्गीकरण पद्धति बनाई, किस प्रकार के अंकन का प्रयोग किया गया, कितने संस्करण है, किस संस्करण में किस किस व्यक्ति की महत्वपूर्ण भूमिका रही है, ऑनलाइन संस्करण क्या है, ऑफलाइन क्या है, ओसीएलसी इसका प्रकाशन कब से कर रहा है, किस प्रकार से, इस प्रकार से डीडीसी में जो जो मेन क्लास कितनी है, इस प्रकार के जो विभाजन कितने भागों में किया गया है, इस प्रकार के क्वेश्चन है वो आपके लगभग पूछे जाते हैं, तो उनको थोड़ा आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अपने आगे के पॉइंटों को देखते हैं, क्योंकि मैं धीरे धीरे आपको थोड़ा थोड़ा बताता रहूंगा और आपको इसको नोट्स बना लेना है। और लाइब्रेरी जर्नल विश्व में सर्वप्रथम ये विश्व पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में प्रकाशित होने वाली प्रथम पत्रिका थी। कौन सी? लाइब्रेरी जर्नल, जिसका प्रकाशन कब किया गया था? सन अठारह सौ छिहत्तर में। यह भी लिख लेना, कब किया गया? सन अठारह सौ छिहत्तर में। किसके द्वारा किया गया था? मेलविन डेवी के द्वारा किया गया था। और इसकी आवृत्ति भी यहाँ दी गई है, तो आवृत्ति देख लेना, मासिक इसकी आवृत्ति है। अब अपन बात करेंगे विश्व में थोड़ा हो चुका है, विश्व में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा के क्षेत्र में प्रथम संस्थान किन्होंने विकास किया, किस प्रकार से आधुनिक पुस्तकालयों के जनक किसे कहा जाता है, मेलविन डेवी को। अब अपन थोड़ा बात करेंगे भारत में, क्योंकि भारत में भी आपको पता है कि क्वेश्चन आएगा तो लगभग भारत के एग्जाम से ही संबंधित आपको पूछा जाएगा और यहीं से आपको थोड़ा क्या है कि ध्यान रखना है। कई बच्चे बोलते हैं सर क्वेश्चन किस प्रकार से आते हैं, तो वो भी मैं इस वीडियो के लास्ट में क्वेश्चन किस प्रकार से ऐड किए जाते हैं उनको भी मैं इस वीडियो के लास्ट में ऐड कर रहा हूँ।
तो अब अपन बात करेंगे भारत में। क्वेश्चन लगभग मैंने इस वीडियो के अंत में भी क्वेश्चन जोड़े हैं और जो मेरी टेस्ट सीरीज है उसमें भी मैंने बहुत सारे क्वेश्चन हैं इन टॉपिकों से करवाए हैं। लगभग टॉपिक वाइज टॉपिक तो अपन नहीं कह सकते, लेकिन टॉपिकों को सभी को शामिल किया है। अब अपने यहाँ से बात करेंगे कि विश्व में कर लिया अपन ने भारत में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा, कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा को किस प्रकार से बढ़ावा मिला और भारत की पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा में जो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है वो किस प्रकार से रही है। तो इसमें आप थोड़ा देखेंगे कि मैं जैसे ही स्क्रॉल करता हूँ यहाँ पे आप देखेंगे कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा का शुभारंभ बड़ौदा, बड़ौदा कहाँ पे है? गुजरात के शासक सयाजीराव गायकवाड़ थर्ड। ये थोड़ा थर्ड ध्यान रख लेना भाई, कई बच्चे यहाँ पे सेकंड पढ़ते हैं पुस्तकों में, लेकिन वो क्या आएगा थर्ड, कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा का शुभारंभ है वो बड़ौदा के शासक सयाजीराव गायकवाड़ के सहयोग से माना जाता है। किसके सहयोग से माना जाता है? सयाजीराव गायकवाड़ के सहयोग से। अब एग्जाम में ये तीन पॉइंट है, ये थोड़ा सा ध्यान रख लेना क्योंकि कई बार पूछ लेता है, क्योंकि इंपॉर्टेंट सारे पॉइंट रहते हैं। अब मैं कोई भी ऐसी लाइन नहीं है मेरे नोट्सों में और मेरे वीडियो में कोई भी ऐसी लाइन नहीं है जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आए, तो मैं इंपॉर्टेंट वाला तो पॉइंट लगाता नहीं हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना, क्योंकि इंपॉर्टेंट मेरे द्वारा जो नोट्स में, मेरे द्वारा जो क्वेश्चन में, मेरे द्वारा जो पीडीएफ में ऐड की गई है वो कचरा बिल्कुल भी नहीं है, चाहे वो टेस्ट सीरीज में हो, चाहे वो पीडीएफ में हो, चाहे वो वीडियो में हो, बिल्कुल ऑथेंटिक मैटर और बिल्कुल सटीक मैटर जो एग्जाम में पूछा जाता है बार बार। क्योंकि ये देखो याद करने वाले मैटर library science में कम है और रटने वाला ज़्यादा है, तो इसको जितना ज़्यादा हो रटने की कोशिश किया करो, जिनको जैसे भी याद हो कोई भी ट्रिक बना के किस कैसे भी तो उसको याद कर लिया करो। सयाजीराव गायकवाड़ का जन्म कब हुआ? ग्यारह मार्च सन अठारह सौ तिरसठ में। वो शासक बने कब? सन अठारह सौ पिचहत्तर में। और उनकी मृत्यु कब हो गई थी? छः फरवरी सन उन्नीस सौ उनचालीस में। क्योंकि पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में यही पहले राजा थे जिन्होंने पुस्तकालयों के क्षेत्र में विकास की भावना को विकसित किया और उसके बाद राजा धीरे धीरे आते गए और इसके बाद आपको पता है कि डॉक्टर एक्स एस आर रंगनाथन आ गए थे। तो इनमें थोड़ा इस प्रकार से ध्यान रखना है। अब देखो कितने बड़े व्यक्ति थे सयाजीराव गायकवाड़ थर्ड, बड़ौदा गुजरात में मेलविन डेवी के शिष्य डब्ल्यू ए बोर्डन, इसको ध्यान रखना, विलियम अलेक्सन बोर्डन इनका पूरा नाम है, के सहयोग से भारत में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा का शुरू करते हैं। अब ध्यान रखना तीन चार पॉइंट बनते हैं यहाँ पे, क्योंकि अपन सभी पॉइंट भी नहीं पीडीएफ में ऐड कर सकते। पहला पॉइंट तो क्या है कि डब्ल्यू ए बोर्डन किसके शिष्य थे? डब्ल्यू ए बोर्डन किसके शिष्य थे? तो ये किसके शिष्य थे? मेलविन डेवी के शिष्य थे। मेलविन डेवी के दो शिष्य जो भारत में आए थे, ध्यान रखना, पहले तो डब्ल्यू ए बोर्डन थे और दूसरे कौन थे आप मेरे को कमेंट करके बताओगे, मैं बता देता हूं आपको याद नहीं रहेगा, आशा जॉन डिकिंसन जो पंजाब विश्वविद्यालय में आए थे। तो इसमें ध्यान रखना थोड़ा सा कि पंजाब विश्वविद्यालय में आने के बाद उन्होंने क्या किया था, डिप्लोमा कोर्स शुरू किया था। और इन्होंने यहाँ पे क्या किया था, तो यहाँ पे बड़ौदा लाइब्रेरी एसोसिएशन की स्थापना करके इन्होंने लाइब्रेरी मिसलेनी नाम की जो पत्रिका है वो प्रकाशित की थी। तो दोनों व्यक्तियों ने आगे भारत में पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में कार्य किया। पहला तो इनका ये नाम की पूरा नाम क्या है, विलियम अलेक्सन बोर्डन है। दूसरा ये कि इन्होंने क्या किया था, तो इन्हें जो B L A Baroda library association की स्थापना की, किसके सदस्य थे, मेलविन डेवी के। और पायोनियर की उपाधि किसे दी गई थी, तो पायोनियर की उपाधि किसे दी गई थी, डब्ल्यू ए बोर्डन को। किसको, डब्ल्यू ए बोर्डन को, क्योंकि इनको थोड़ा सा नाम ध्यान रखना भाई डब्ल्यू ए बोर्डन का, क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है।
अब अपन इसके बारे में और बात करें आगे धीरे धीरे, क्योंकि मैंने कुछ ऐड किया है कुछ ऐड नहीं किया है, तो डब्ल्यू ए बोर्डन को थोड़ा थोड़ा इस प्रकार से आप ध्यान रख लेना। अब देखो थोड़ी सी आपको कहानी बता देते हैं ताकि कहानी आपको याद रहे, क्योंकि आपको पता होगा कि पहले चाहे वो राजस्थान हो, चाहे राजस्थान हो, चाहे गुजरात हो, चाहे गुजरात हो, चाहे राजस्थान हो, इनको राजाओं को थोड़ा घूमने का बहुत शौक था। जो राजा थे ना, राजा ये क्या करते थे, एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाते और वहाँ पे घूमते, या तो वहाँ पे क्या है कि लूटपाट करते, लूटपाट करते कि राजस्थान का कोई राजा है गुजरात गया, या गुजरात का कोई राजा है राजस्थान आया। अब यहाँ पे देखते थे कि इस राजा की कितनी दबंगाई है, यानी कि इसका कैसा माहौल है यहाँ पे, यानी कि अपनी सेना लेकर आते थे। यदि यहाँ पे थोड़ा दबंग होता था तो वो बातचीत कर लेते थे आपस में और दूसरी जगह लूटने के लिए चले जाते थे। और ऐसे लगता है कि यहाँ पे थोड़ा अपन लूट सकते हैं, तो वो क्या करते थे, जैसे ये जगह है तो इस जगह को क्या किया उन्होंने, लूटने की कोशिश की, और लूटने की कोशिश की तो राजा आया यहाँ पे, यहाँ पे जो सोने चांदी है, जेवरात है, या यहाँ पे रानियाँ हैं, दासियाँ, सबको उठा ले जाते थे अपने साथ। तो ये ध्यान रखना कि ये राजा जो कौन से थे, सयाजीराव गायकवाड़ थर्ड, ये भारत में घूमने के बजाय अमेरिका घूमने गए थे। कहाँ पे गए थे? अमेरिका घूमने, क्योंकि अमेरिका में थोड़े सुंदर सुंदर लोग हैं, तो ये देखने तो उनको गए थे, लेकिन वहाँ पे इनकी मुलाकात किन से हो गई थी? मेलविन डेवी से। किन से हो गई? कई बार अच्छे व्यक्ति से मुलाकात हो जाती है, मेलविन डेवी से मुलाकात हो गई। अब मेलविन डेवी ने कहा कि चलो मैं आपको कुछ ऐसी आश्चर्यचकित चीज़ें दिखाता हूँ। तो ये क्या है कि अपने पुस्तकालय में लेकर गए उनको, सयाजीराव गायकवाड़ थर्ड है, इनको अपने पुस्तकालय में लेकर गए और देखो बोलो इनको दिखाया कि देखो हमारे यहाँ पे पुस्तकों को इस प्रकार से व्यवस्थित किया जाता है और इस प्रकार से पढ़ने के लिए यहाँ पे इस प्रकार से ये जो अपने लाइब्रेरी होती है वहाँ की लाइब्रेरी है उनका दर्शन करवाया उनको। तो लाइब्रेरी दर्शन के बाद वो शौर्य दर्शन भूल गए, और शौर्य दर्शन भूलने के बाद उन्होंने क्या कि लाइब्रेरी का दर्शन किए, और उन दर्शन के बाद उनको लगा कि यार इस प्रकार की लाइब्रेरी तो अपने भारत में भी होनी चाहिए, और भारत में होनी चाहिए तो भारत में उस प्रकार की पुस्तकालय की स्थापना करने के लिए कोई व्यक्ति तो था नहीं। तो उन्होंने कहा मेलविन डेवी कि आप हमारे साथ चलो। मेलविन डेवी बोला कि मैं आपके पास चला जाऊंगा तो अमेरिका वालों को कौन संभालेगा, तो मैं, मेरे दो शिष्य हैं, आपको पता होगा कि कोई भी गुरु हो उसके कुछ शिष्य हैं वो फेवरेट होते हैं, चाहे हमें मान लो या देखो हमारे तो जो पूरी फैमिली है आपकी, लेकिन कोई भी गुरु हो उसके दो, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पचास शिष्य ऐसे होते हैं, यानी कि जो फेवरेट होते हैं उनको। तो ये ध्यान रखना, मेलविन डेवी के दो शिष्य फेवरेट थे, तो उन्होंने कहा कि चाहो रे आप भारत घूम के आओ थोड़े दिनों के लिए। तो उन्होंने भारत घूमने के लिए किन किन को भेजा था, डब्ल्यू ए बोर्डन और आशा जॉन डिकिंसन को। तो ये दोनों नाम थोड़ा ध्यान रख लेना, इस प्रकार से आपको याद रह जाएंगे कि सयाजीराव गायकवाड़ अमेरिका घूमने गए, वहाँ पे पुस्तकालय को देखकर आश्चर्यचकित हुए और मेलविन डेवी को कहा कि इस प्रकार के पुस्तकालय की स्थापना हमारे भारत में भी करो। वो बोले कि मेरे को तो देखो समय नहीं है, मैं तो जा नहीं सकता, लेकिन मेरे दो शिष्य इनको ले जाओ, डब्ल्यू ए बोर्डन और सयाजीराव गायकवाड़, सॉरी जो आशा जॉन डिकिंसन। ध्यान रखना ये दोनों नाम पूछे जाते हैं कि किसके शिष्य थे, तो किसके शिष्य थे, मेलविन डेवी के शिष्य थे।
अब अपन इस प्रकार से थोड़ी इस कहानी को बना के ध्यान रख लेना, क्योंकि ये थ्योरिकल मटेरियल है, थोड़ा याद मुश्किल होगा, लेकिन याद मेरे द्वारा जो करवाया जाएगा क्वेश्चन वहीं से आएंगे। अब आप याद किस प्रकार से करते हो वो आपको ध्यान रखना है। अब आपको ध्यान रखना है कि बड़ौदा लाइब्रेरियन की स्थापना मैंने आपको बता दी सन 1910 में, और इसके बाद अपन थोड़ा सा ऊपर चलते हैं यहाँ पे, तो इसको भी थोड़ा ध्यान रखना कि ये भारत में प्रथम पुस्तकालय संघ था। मैंने आपको थोड़ी देर पहले पूछा भी था एक क्वेश्चन कि भारत में प्रथम जो पुस्तकालय संघ था जिन्होंने प्रशिक्षण कार्यक्रम के लिए पुस्तकालय कर्मचारी हेतु प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन करवाया था, और इस प्रशिक्षण कार्यक्रम के फलस्वरूप ही जो प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन करवाया सन उन्नीस सौ कब, सन उन्नीस सौ दस ग्यारह में, कब, सन उन्नीस सौ दस ग्यारह में। इसके परिणाम स्वरूप, इसके परिणाम स्वरूप ही भारत में प्रथम पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में लाइब्रेरी मिसलेनी नाम की पत्रिका का प्रकाशन हुआ। अब इससे क्वेश्चन कैसे आते हैं, पढ़ के चले जाओगे आप, लेकिन क्वेश्चन देखो थोड़े से अलग लेवल के आते हैं। और केवीएस में हमारे पढ़ाने का इस बार तरीका चेंज हो गया पूरा, क्योंकि केवीएस, एनवीएस और डीएसएसबी, राजस्थान लाइब्रेरी तो कुछ नहीं है, केवीएस, एनवीएस, डीएसएसबी और इस बार क्या है ईएमआरएस। तो ये थोड़ा लाड लो ध्यान रखना, जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं इनका पेपर का लेवल है वो आया तो मैटर सही है, लेकिन बच्चों के समझ नहीं आ रहा कि क्वेश्चनों को किस प्रकार से करें। आगे मैं क्वेश्चन करके बताऊंगा, तो ये थोड़ा ध्यान रखना कि प्रत्येक पॉइंट को गहराई से पढ़ें और जितने ज़्यादा क्वेश्चन हो उनको करने की कोशिश करें। अब ये ध्यान रखना, जो लाइब्रेरी मिसलेनी है क्या भारत में पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में प्रकाशित होने वाली प्रथम पत्रिका है। प्रकाशन कब किया गया, सन 1912 में, ध्यान रखना। संपादक कौन था, डब्ल्यू ए बोर्डन, जिसे पायोनियर की उपाधि दी गई थी, मैंने आपको ऊपर भी बता दिया था, क्योंकि इस प्रकार की छोटी बातें मैं ऐड कर देता हूँ कहीं ना कहीं, क्योंकि बताने से क्या है कि कई बच्चे नोट्स तो बनाते नहीं है, एप्लीकेशन में पीडीएफ उपलब्ध करवाते हैं, वहाँ से इसको या तो प्रिंट निकाल लेंगे या उसको क्या है कि वहाँ से देख देख के लिख लेंगे, और देखने के लिखने के बाद क्या है कि जो मैं बोल के बताता हूँ वो बातें उनकी छूट जाती हैं। आवृत्ति क्या थी इसकी, तो त्रैमासिक। और अब बात, बात कर लेते हैं कि संपादन कहाँ से हुआ था, तो वो देखना कि जो प्रकाशन है वो संस्थान कौन सा था, बड़ौदा गुजरात। अब ये बातें तो आपको ध्यान रख लेनी है, सन उन्नीस सौ बारह आवृत्ति त्रैमासिक बड़ौदा गुजरात। लेकिन भारतीय भाषा कौन कौन सी थी जिसमें लाइब्रेरी मिसलेनी का प्रकाशन हुआ, तो वो कौन सी थी, गुजराती, मराठी और अंग्रेजी। अब एक बात ध्यान रख भूल जाते हो आप कि क्वेश्चन आता है निम्न में से लाइब्रेरी मिसलेनी पत्रिका का प्रकाशन निम्न में से किसमें नहीं हुआ, ऐसे आता नहीं हुआ, तो आप ध्यान रखना कि नहीं हुआ वो किस में नहीं हुआ, हिंदी में। अब ऑप्शन में आएगा गुजराती, मराठी, अंग्रेजी और हिंदी। आप सोचोगे भारत में है तो हिंदी में तो हुआ ही है, और मराठी में गुजराती में हुआ होगा क्योंकि गुजरात है, और अंग्रेजी में वैसे हुआ कि डब्ल्यू ए बोर्डन आया था, लेकिन मराठी में नहीं हुआ होगा, इसको चपोगे तो ध्यान रखना कि हिंदी भाषा में प्रकाशन नहीं हुआ था किसका, लाइब्रेरी मिसलेनी का सन उन्नीस सौ बारह में। ये थोड़ा आपको ध्यान रखने योग्य बात है क्योंकि इंपॉर्टेंट है। मैं इंपॉर्टेंट तो आपको पता है कि सभी लाइन अपने नोट्स की इंपॉर्टेंट ही होती हैं। अगले आगे पॉइंट है कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा के क्षेत्र में प्रथम पीएचडी किसको दी गई थी, तो डॉक्टर एस आर रंगानाथन व दास गुप्ता के निर्देशन में सन उन्नीस सौ सत्तावन में डिब्बी कृष्णा राव को दी गई थी। कमेंट करके बताओगे कि दूसरी पीएचडी पंजाब विश्वविद्यालय के द्वारा सन उन्नीस सौ सतहत्तर में किसको दी गई थी, एक बार पूछा गया तो ये आप बताओगे। उनका जो सब्जेक्ट था, विषय था, वो विषय भी बताओगे आप, क्योंकि वो मेन विषय पे दी गई थी, इसलिए उनका कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो भारत में पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में प्रथम पीएचडी किसको दी गई थी? डीबी कृष्णा राव को दी गई थी। किसके निर्देशन में? डॉक्टर एस आर रंगनाथन और दास गुप्ता के निर्देशन में। कब दी गई थी? सन उन्नीस सौ सत्तावन में। किस विश्वविद्यालय द्वारा दी गई थी? तो दिल्ली विश्वविद्यालय द्वारा प्रदान की गई थी, ये ध्यान रखना। और इनका जो शीर्षक क्या था? तो शीर्षक होता है या विषय क्या था? कृषि पक्ष में विश्लेषण एवं गहन अध्ययन, fact analysis and depth of agriculture. ये थोड़ा ध्यान रख लेना, fact analysis and depth of agriculture, ये इंग्लिश वाले ध्यान रखना, ये उनका क्या था? शीर्षक था। अब अपन बात कर लेते हैं कि ये आ गया भाई क्वेश्चन तो आ ही गया है कि दूसरी पीएचडी की उपाधि दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा, तो ये थोड़ा ध्यान रखना पंजाब विश्वविद्यालय यहाँ पे, इसको थोड़ा काट लेना और इसको काट के इसको काट के क्या कर लेना है, वहाँ पे पंजाब विश्वविद्यालय कर लेना है। और सन उन्नीस सौ सत्तर में पांडे एस के शर्मा को दी गई थी और जिनका विषय क्या था? डीडीसी। और पहली भी दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा दी गई थी, ये ध्यान रखना, पहली दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा थी। अब अपना क्वेश्चन क्या है कि विश्व में विश्व में पी सर्वप्रथम पीएचडी की उपाधि पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में उन्नीस सौ पैंतीस में कहाँ पे? ब्रिटेन में और London of school library economics के द्वारा प्रदान की गई थी। ये ध्यान रखना किसके द्वारा प्रदान की गई थी? सन उन्नीस सौ पैंतीस में और कहाँ पे? ब्रिटेन में। कब? उन्नीस सौ पैंतीस। ये यहाँ पे थोड़े पॉइंट ध्यान रखना। अब आगे अपन चलते हैं जैसे ही, तो जैसे इसके बाद पॉइंट आता है कि इन्होंने जिसके तहत एक पीएचडी की उपाधि प्राप्त की वो आपका जो शीर्षक क्या था, तो वो था आपका the public library service under the English local government, under the English local government, ये क्या था उनका शीर्षक था सब उन्नीस सौ पैंतीस में। अब आप क्योंकि आपके मन में जहाँ पे क्वेश्चन आते हैं वो हमें पता रहते हैं कि सर उस व्यक्ति का क्या नाम था, तो व्यक्ति का नाम देखो कई जगह मैंने आपको विकिपीडिया पे देखा तो आपको मेरे को देखने को नहीं मिला, लेकिन ये क्वेश्चन ऐसा का ऐसा एक बार एग्जाम में पूछा गया है तो इसलिए मैंने आपको इसमें बता दिया है नोट लगा के, ठीक है। चलो भाई आगे चलते हैं धीरे धीरे अपन। आगे वाला पॉइंट क्या अपना कि डॉक्टर एस आर रंगनाथन है, उसमें भारत में डीलिट की मानद उपाधि। अब आप बोलोगे सर कई बार तो आप उन्नीस सौ बानवे बताते हो डीबी शुक्ला कई, और कई बार आप सन उन्नीस सौ अड़तालीस बताते हो, ये सिस्टम क्या है? तो भारत में मानद उपाधि सर्वप्रथम दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा सन उन्नीस सौ अड़तालीस में मॉरिस ग्वायर के निर्देशन में, ध्यान रखना इस नाम को क्योंकि ये महत्वपूर्ण नाम है, मॉरिस ग्वायर के निर्देशन में डॉक्टर एस आर रंगनाथन को प्रदान की गई थी। जबकि अध्ययनशील है, अध्ययनशील डीलिट की उपाधि है वो सन उन्नीस सौ बानवे में उत्कल विश्वविद्यालय के द्वारा किसको प्रदान की गई थी? डीबी शुक्ला को। ये ध्यान रख लेना, दो बातें हैं, दोनों बातें एग्जाम में पूछी जाती है। एक तो होती है मानद उपाधि, एक तो कौन सी होती है मानद उपाधि, और एक होती है अध्ययनशील। अध्ययनशील जैसे अपन करके, करके आते हैं और कई व्यक्तियों के जो बड़े बड़े होते हैं, फेमस व्यक्ति होते हैं, उनको सीधा जैसे डॉक्टर की उपाधि देते हैं, तो ये ध्यान रखना, वो प्रकार से आपको ध्यान रखना है।
डॉक्टर एस आर रंगनाथन को प्रदान की गई थी। आगे है भारत में किस प्रकार के पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में जो कोर्स की शुरुआत की गई और उन विभिन्न कोर्स या विभिन्न पाठ्यक्रम के बारे में अपन बात करेंगे। एक क्वेश्चन है वो राजस्थान का तो लगभग फेवरेट ही है। राजस्थान की कोई भी एग्जाम हो, चाहे सिलेबस चेंज करने के बाद भी आता है, सिलेबस चेंज कर दिया उसके बाद भी इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। और भारत में भी किसी प्रकार की जैसे K V S, N V S, D S S B centre वाले एग्जाम है, उनको भी थोड़ा ध्यान रखना, क्योंकि इससे क्वेश्चन आपका बन सकता है और इससे क्वेश्चन बनेगा वो हर किसी बच्चे को नहीं आएगा। क्योंकि जैसे नेट में बनता है, नेट और सेट में, नेट और सेट में क्वेश्चन क्या आते हैं, इधर तो वो सन डाल देते हैं और इधर वो क्या है कि पाठ्यक्रम डाल देते हैं और इधर यूनिवर्सिटी का नाम डाल देते हैं। इन तीनों में से या तो इनका मिलान करवा लेते हैं या इनका मिलान करवा लेते हैं, और इनका यहाँ पे भूमिका भी पूछते हैं तो भूमिका भी पूछ लेते हैं कि किस व्यक्ति की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। अब अपन इसको बात करेंगे थोड़ा सा डिस्क्रिप्टिव मोड में, तो इसको थोड़ा सा देख लेना भाई अच्छे से, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स या ग्रेजुएट लेवल पे कोर्स या कौन सा कोर्स या भारत में प्रथम कोर्स, विश्व में प्रथम कोर्स, इस प्रकार के कई क्वेश्चन आते हैं और वो आपको इसमें पढ़ने के बाद आपको करने हैं। पहला पॉइंट यह है कि सर्टिफिकेट कोर्स है वो कब स्टार्ट किया गया, सन 1931 में। किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? मद्रास यूनिवर्सिटी के द्वारा। आप कई बोल दोगे सर हमने तो मद्रास पुस्तकालय संघ भी पढ़ा है, लेकिन वो राइट क्या होगा, मद्रास यूनिवर्सिटी के द्वारा। दूसरा आपका पॉइंट है कि और इसमें व्यक्तियों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है, तो व्यक्ति का नाम भी ध्यान रख लेना कौन है, तो आपको पता है कि मद्रास में उस समय कौन थे, डॉक्टर एस आर रंगनाथन। इस व्यक्ति का थोड़ा सा पूरा नाम लिख लेना, महत्वपूर्ण भूमिका किस व्यक्ति की रही है तो आगे पॉइंट बना लेना, क्योंकि हमारे जो ये बनते हैं टेबल बनती है इसमें आगे पॉइंट में जगह नहीं रहती है, तो इसको थोड़ा ध्यान रख लेना। महत्वपूर्ण भूमिका किसकी रही थी, तो वो रही थी डॉक्टर एस आर रंगनाथन की। दूसरा पॉइंट क्या है कि post graduate diploma, post graduate diploma कब स्टार्ट हुआ आपका, सन उन्नीस सौ सैंतीस में। किसके द्वारा, मद्रास यूनिवर्सिटी के द्वारा। भूमिका किसकी रही, डॉक्टर एस आर रंगनाथन की। किसकी रही थी, डॉक्टर एस आर रंगनाथन की। अगला कौन सा है कि B Lib, bachelor degree in library science कब स्टार्ट हुआ, सन उन्नीस सौ सैंतालीस में। किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था, ए एम यू अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के द्वारा स्टार्ट किया गया था। कहाँ पे है कमेंट करके बताओगे, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के द्वारा स्टार्ट किया गया था और कहाँ पे है कमेंट करके आप बताओगे। अब आपको बता देते हैं कि थोड़ी सी खाली जगह ही है, तो ये जो पीडीएफ है, अब मैं आपको इसको बता तो देता हूँ, एएमयू पढ़ के पूरा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, और आप वहाँ पे पीडीएफ में देखोगे तो एएमयू से समझ नहीं पाओगे, तो इसको पूरा लिख लिया करो, नोट्स बनाओ तब, क्योंकि कहाँ पे है कैसे है। अब अपन बात करते हैं कि जो हमारी टेस्ट सीरीज है उसके हमने कुछ क्वेश्चन आज ऐड किए हैं। टेस्ट सीरीज में सबसे पहले तो आपको बता देते हैं कि 40 मॉडल टेस्ट पेपर आपको उपलब्ध करवाए जाते हैं हमारी टीम के द्वारा। इसके अलावा 40 मॉडल टेस्ट पेपर की पीडीएफ भी उपलब्ध करवाई जाती है। इनकी पीडीएफ है विद आंसर की कि यदि आपने एक बार पेपर दे लिया, पेपर में अटेम्प्ट अनलिमिटेड है, चाहे आप एक बार दो, दो बार, पाँच बार, दस बार, बीस बार, पचास बार, एग्जाम तक आपकी टेस्ट सीरीज वैलिड रहेगी। तो ध्यान रखना कि अनलिमिटेड है, पीडीएफ है, एग्जाम तक आपकी क्या है कि टेस्ट सीरीज है वो वैलिड रहेगी एग्जाम तक।
इसके बाद अपन तीसरी बात कर चुके हैं इसमें। चौथी बात यह है कि इसमें जो टॉपिक अपन वीडियो रूप में लेते हैं, जो टॉपिक अपन वीडियो रूप में लेते हैं यूट्यूब पे, उन सभी टॉपिकों की पीडीएफ उन्हीं बच्चों को मिलती है जो टेस्ट सीरीज परचेज कर चुके हैं, ठीक है। चौथी बात यह है कि जो प्रवेश क्वेश्चन पेपर है, चाहे वो प्रवेश क्वेश्चन पेपर सभी के बता देता हूँ, केवीएस के हों, चाहे वो एनवीएस के हों, चाहे वो डीएसएसबी के हों, चाहे वो इसरो के हों, चाहे वो एमपीपीएस के हों, चाहे वो राजस्थान के आरपीएससी के हों, चाहे वो अपन आरएमएसएसबी के हों राजस्थान के, चाहे वो किसी भी प्रकार के एग्जाम के टेस्ट पेपर हो, लगभग 20 से 25 टेस्ट पेपर हैं वो मैंने उस टेस्ट सीरीज वाले पोर्टल में अपलोड कर दिए हैं विद आंसर की के, तो वो भी आपको वहाँ से उपलब्ध हो जाएंगे। अब आप बोलोगे सर पेमेंट क्या रहता है, तो पेमेंट रहता है चार सौ निन्यानवे रुपये का। अब आप बोलते हो सर ज़्यादा है, कई स्टूडेंट बोलते हैं मेरे को ज़्यादा है, अरे तो आप फॉर्म की फीस देते हो पंद्रह सौ रुपये, वो ज़्यादा नहीं है क्या? तो आप वो फॉर्म की फीस क्यों देते हो, लगने के लिए देते हो। तो पाँच सौ रुपये टीम को भी आप प्रोवाइड करा के और आप अपना जो पढ़ने का मटेरियल है वो परचेज नहीं कर सकते, वो आपको ज़्यादा लगता है। लेकिन पंद्रह सौ रुपये वो लेता है, सौ रुपये ई मित्र वाला या साइबर कैफे वाला लेता है, तो वो आपको ज़्यादा नहीं लगते। लेकिन आपको इस पंद्रह सौ रुपये के वे करने के बाद जब पढ़ोगे तभी तो उसमें लगभग जो आपको है कि ऐसे होगा कि हाँ अपने को लगभग मटेरियल तैयार हो गया है। तो इतना कुछ मटेरियल हमारी टीम आपको लगभग चार सौ निन्यानवे रुपये में प्रोवाइड कराती है। इससे कोई भी डिस्काउंट नहीं होगा। कोई भी बच्चा इस प्रकार के मैसेज ना करे कि सर इसमें कम कर दो या ऐसे या वैसे है, क्योंकि आपको लगभग material authentic plus topic wise topic आपको वहाँ पर उपलब्ध करवाया जाएगा। किस प्रकार से मैटर उपलब्ध करवाया जाता है मैं आज इस वीडियो के लास्ट में आपको बीस क्वेश्चन करवाने की कोशिश करूँगा। तो चलो अपन स्टार्ट करते हैं आगे के पॉइंटों को। आगे के अपने पॉइंट इस प्रकार से हैं कि एमलिब, एमलिब किसके द्वारा स्टार्ट की गई थी? मास्टर डिग्री है वो उन्नीस सौ उनचास में दिल्ली विश्वविद्यालय में डॉक्टर एस आर रंगनाथन में। इन व्यक्तियों का थोड़ा नाम ध्यान रख लेना भाई, क्योंकि डॉक्टर एस आर रंगनाथन का परिचय पूरा ध्यान रखना है। डॉक्टर एस आर रंगनाथन के परिचय से हंड्रेड परसेंट वो क्वेश्चन आएंगे एक या दो, क्योंकि पॉइंट टॉपिक छूट जाएंगे लेकिन ये व्यक्ति नहीं छूटेंगे। डॉक्टर एस आर रंगनाथन है तो इसके बारे में हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे अपन पॉइंट की अपन बात करते हैं, ये अपन कर चुके हैं एमलिब है उन्नीस सौ उनचास में दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा। दूसरा है कि पीएचडी, पीएचडी का उन्नीस सौ इक्यावन में किसके द्वारा दिल्ली विश्वविद्यालय में डॉक्टर एस आर रंगनाथन की महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। एम फिल सन उन्नीस सौ अठहत्तर में दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा। अब अपन बात कर लेते हैं कि सर आप इससे ऊपर एक छोड़ आए थे तो उस सन को थोड़ा बीच में ऊपर लिख लेना, डिप्लोमा कोर्स। डिप्लोमा कोर्स कभी स्टार्ट किया गया सन उन्नीस सौ पंद्रह में पंजाब यूनिवर्सिटी या पंजाब विश्वविद्यालय के द्वारा। किसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही थी? आशा जॉन डिकिंसन की। किसकी? Asha John Dickinson, Asha John Dickinson, इसको पूरा लिख लेना। आशा जॉन डिकिंसन की महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। एमलिब है तो एमलिब सन उन्नीस सौ उनचास में दिल्ली, ऊपर मैंने आपको करवा दिया शायद। और इसके बाद अपन बात कर लेते हैं डिलीट। डिलीट कभी स्टार्ट की गई थी? उत्कल विश्वविद्यालय के द्वारा स्टार्ट की गई थी सन उन्नीस सौ बानवे में। प्रथम उपाधि किसको दी गई थी? डीबी शुक्ला को। किसको? शुक्ला, ये ध्यान रख लेना, शुक्ला को दी गई थी सन उन्नीस सौ बानवे में अध्ययनशील। क्योंकि आपके जो समस्या आती है मैं पहले बता देता हूँ, मेरे को समस्या ऊपर पता थी कि यदि आपने सन डिलीट उन्नीस सौ अड़तालीस में दिल्ली विश्वविद्यालय बता दिया तो सर आप उन्नीस सौ बानवे कैसे बता रहे हो, तो वो मानद उपाधि थी और ये आपकी अध्ययनशील। अब अपन कुछ क्वेश्चनों को करेंगे और उन क्वेश्चनों को जितने भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं साथ साथ उनके सभी के क्या है कि आंसर हैं वो कमेंट में करते रहना।
तो इनकी थोड़ी सी साइज बड़ी है, कल साइज छोटी करेंगे क्वेश्चनों की टीम के द्वारा। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है कि एशिया में सर्वप्रथम पुस्तकालय शिक्षा के लिए संस्थान स्थापित करने का श्रेय किस विश्वविद्यालय को है? अब आप बोलोगे सर एशिया में, बिल्कुल एशिया में, यहाँ पे दे रहा है कि सर्वप्रथम संस्थान स्थापित करने का श्रेय किस विश्वविद्यालय को है। कुछ पॉइंटों को नोट करना कि कौन सा विश्वविद्यालय है जिन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में या पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में संस्थान स्थापित किए थे। पहले तो मैं आपको चारों ऑप्शन दिखाऊंगा। पहला ऑप्शन है कि दिल्ली विश्वविद्यालय, दूसरा है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, और तीसरा ऑप्शन है कि पंजाब विश्वविद्यालय, और चौथा ऑप्शन आपका तक्षशिला विश्वविद्यालय। तो इसका राइट आंसर क्या होगा कमेंट कर दिया करो, मैं बोलूँ इतनी देर में। सबसे राइट आंसर होगा पंजाब विश्वविद्यालय। पंजाब विश्वविद्यालय ने कब सन 1915 में, कब सन 1915 में आशा जॉन डिकिंसन के निर्देशन में क्या किया था, एक संस्थान का स्थापन किया था। तो ये ध्यान रखना आपको, जहाँ पे डिप्लोमा कोर्स प्रारंभ किया गया था। अब अपन आगे थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं और आगे वाला क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा लेवल का क्वेश्चन है, आपको दिख भी रहा होगा लेकिन इसकी साइज थोड़ी बड़ी है कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान के जनक डॉक्टर एस आर रंगानाथन किस उपाधि से विभूषित नहीं किया गया। डॉक्टर एस आर रंगानाथन को किस उपाधि से विभूषित नहीं किया गया। नोट बना के सारी उपाधि लिख लेना, सारी सन लिख लेना, बार बार नहीं कराऊंगा मैं वीडियो को क्योंकि समय का अभाव रहता है। तो सबसे पहले तो इसके आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ। ऑप्शन, ऑप्शन क्या है, पहला ऑप्शन दिया गया है राव साहब, दूसरा दिया गया पद्मश्री, तीसरा दिया गया डिलीट और चौथा दिया गया सर। तो इसका बिल्कुल राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा सर। क्या हो जाएगा ये, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सर की जो उपाधि से विभूषित नहीं किया गया था डॉक्टर एस आर रंगानाथन को। अब डॉक्टर एस आर रंगानाथन को मैं बता देता हूँ सन 1935 में, कब सन 1935 में किसकी उपाधि से विभूषित किया गया था, बताओ भाई किसकी उपाधि से विभूषित किया गया था? तो राव साहब की उपाधि से भारत सरकार के द्वारा। किसके द्वारा? भारत सरकार, भारत सरकार के द्वारा विभूषित किया गया था। तीन पॉइंट आ चुके हैं। कब? सन 1935, किसके द्वारा? भारत सरकार के द्वारा। दूसरा नाम क्या है कि पद्मश्री। डॉक्टर एस आर रंगानाथन को आपको पता है कि पद्मश्री दिया गया था। कब दिया गया था? सन उन्नीस सौ सत्तावन में। और किसके निर्देश, वो किसके द्वारा दिया गया था? तो डॉक्टर श्री राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। तो ये ध्यान रखना, राजेंद्र प्रसाद, ये एक बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, तो इसको थोड़ा लिख लेना क्योंकि लिखने की थोड़ी संभावना है स्क्रीन पे। आपको पता है डिलीट की मैंने उपाधि बता दी है, दोबारा नहीं बताऊंगा, लिख लेना वहां पे देख के, ठीक है। अब बात करते हैं, अपने तीन पॉइंट हो चुके हैं, चौथे पॉइंट की। चौथे पॉइंट क्या है कि डॉक्टर एस आर रंगनाथन को great knights of the Pitt's award, मैं थोड़ा लिख देता हूँ आपको थोड़ा समझ आ जाए। Great knight knight of of the Peace award, great knight of the Pitt's award कब दिया गया था? सन उन्नीस सौ इकहत्तर में। कब दिया गया? सन उन्नीस सौ इकहत्तर में दिया गया था, यह ध्यान रख लेना। पांचवा क्या है? पांचवा ध्यान रखना है कि आपको prince among the librarian, Prince among among the, यहाँ पर ऊपर लिख रहा हूँ द लाइब्रेरियन, तो लाइब्रेरियन लिख लेना यहाँ पे पूरा कि प्रिंस अमोंग द लाइब्रेरियन की जो उपाधि है वो किसके द्वारा दी गई थी, तो वो दी गई थी मॉरिस गवायर के द्वारा। किसके द्वारा? मॉरिस गवायर। मैं थोड़ी देर पहले आपको बोला था मॉरिस गवायर का नाम ध्यान रखना। तो मॉरिस गवायर के द्वारा किसकी उपाधि दी गई थी? प्रिंस, यहाँ पे प्रिंस अमोंग द लाइब्रेरियन की उपाधि दी गई थी। अब आप बात करेंगे एक छोटी सी महत्वपूर्ण बात की, क्योंकि पूछा गया है भाई एग्जाम में एक क्वेश्चन, ये पूछा गया राजस्थान लाइब्रेरी में कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान, यानी कि बात कर लेते हैं कि डॉक्टर एस आर रंगानाथन, जो डॉक्टर एस आर रंगानाथन है, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं, डॉक्टर एस आर रंगानाथन है, डॉक्टर एस आर रंगानाथन, इनको भारत में पुस्तकालय विज्ञान के जनक किसने कहा था? आप ये पूछते रहते हो हमेशा, आप छोटे बातें पूछते भी नहीं हो क्योंकि छोटे बातें नहीं है, हमेशा आती है। भारत में पुस्तकालय विज्ञान के जनक की उपाधि, यानी कि भारत में पुस्तकालय विज्ञान के जनक की उपाधि उनको किसने दी थी? ये आया हुआ क्वेश्चन है, किसने दी थी? तो मॉरिस गवायर ने। किसने? मॉरिस गवायर ने। किसने दी थी भाई? मॉरिस गवायर ने दी थी। इसका व्यक्ति का थोड़ा नाम ध्यान रखना, थोड़ा सा क्या है कि स्क्रीन भी कई बार ऑटोमेटिक चलने लग जाती है। मॉरिस गवायर, इसका नाम ध्यान रख लेना भाई, मॉरिस, मॉरिस गवायर। तो मॉरिस गवायर के क्या है कि आपको भारत में पुस्तकालय विज्ञान के जनक हैं डॉक्टर एस आर रंगानाथन, ये उपाधि किसके द्वारा दी गई थी? तो ये मैन उपाधि है और ये ध्यान रखना किसके द्वारा दी गई थी, तो मॉरिस गवायर। उस समय क्या थे मॉरिस गवायर? दिल्ली विश्वविद्यालय में थे और दिल्ली विश्वविद्यालय में रहते रहते ही इनको क्या दी थी? भारत में पुस्तकालय विज्ञान शिक्षा के जनक की उपाधि दी थी। तो अपन अगले क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। अगला अपना क्वेश्चन क्या है, ये देखो मैन मैन क्वेश्चन आ रहे हैं आपके सामने कि भारत में पुस्तकालय शिक्षा प्रारंभ करने का श्रेय किसको है। भारत में जो पुस्तकालय शिक्षा है, आप ऑप्शन में देख के बताओगे कि भारत में पुस्तकालय शिक्षा प्रारंभ करने का जो श्रेय किसको है। पहला ऑप्शन है बी एस केशवन, दूसरा है डॉक्टर एस आर रंगनाथन। अब आप बोलोगे सर हमें तो आगे के ऑप्शन ही मत दिखाओ, है ना। तो तीसरा ऑप्शन भी देखना भाई एग्जाम में, सयाजीराव गायकवाड़ थर्ड और आशा जॉन डिकिंसन। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? भारत में पुस्तकालय शिक्षा को प्रारंभ किसने किया था? तो किसने किया था?
सयाजी राव गायकवाड़ थर्ड। इस व्यक्ति का नाम को ध्यान रख लेना, क्योंकि भारत में पुस्तकालय विज्ञान शिक्षा का जनक डॉक्टर एस आर रंगनाथन है, लेकिन शिक्षा को प्रारंभ किसने किया था? सयाजी राव गायकवाड़ थर्ड ने किया था। अब अपन थोड़ा सा इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। इसमें क्या है कि भारत में पुस्तकालय जन विज्ञान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो भारत में पुस्तकालय विज्ञान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो मैंने आपको बता दिया था किसको, डॉक्टर एस आर रंगानाथन को। दोनों पॉइंट आपके क्लियर हो गए होंगे, क्योंकि कई बार एग्जाम में इसी प्रकार से आपको पूछ लेते हैं। अब एक क्वेश्चन और रहेगा डाउट आपके, क्योंकि मैं आपको बता देता हूं कि sir doctor S R Ranganathan को डिलीट की उपाधि सर कल के वीडियो में आप सन उन्नीस सौ चौंसठ भी बता रहे थे, तो उन्नीस सौ चौंसठ में भी मिली है और उन्नीस सौ अड़तालीस में भी, उन्नीस सौ अड़तालीस में भी। उन्नीस सौ अड़तालीस में तो डॉक्टर एस आर रंगनाथन को डिलीट की उपाधि दी गई थी दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा, और उन्नीस सौ चौंसठ में दी गई थी किसके द्वारा? पिट्सबर्ग यूनिवर्सिटी के द्वारा। पिट्सबर्ग यूनिवर्सिटी कौन सी है बताना भाई कमेंट करके। तो पिट्सबर्ग यूनिवर्सिटी के द्वारा दी गई थी और उन्नीस सौ अड़तालीस में दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा डीलिट की उपाधि दी गई थी। इसका क्वेश्चन आपको मैंने कर लिया है। अगला अपना क्वेश्चन है कि विश्व में पुस्तकालय, विश्व में विश्व में सर्वप्रथम पुस्तकालय विज्ञान में पीएचडी की डिग्री किसे प्रदान की गई थी? तो विश्व में सर्वप्रथम आपको मैंने बता दिया था कि सन 1935 में London school of library economy के द्वारा आपका प्रदान की गई थी। तो ये उसको ध्यान रखना। ऊपर जो पॉइंट या शीर्षक था वो भी मैंने आपको बताया था कि under English the local government वाला, तो उसको थोड़ा ध्यान रख लेना। उस प्रकार का नाम कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। अपन अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला अपना क्वेश्चन है कि भारतीय पुस्तकालय विज्ञान के सर्वप्रथम पीएचडी की डिग्री किसे प्रदान की गई? तो ये ऊपर मैंने आपको बता दिया किसको प्रदान की गई थी, तो डीबी कृष्णा राव को। किसे प्रदान की गई और किसके निर्देशन में पूछ ले तो वो आपका कौन सा हो जाएगा? डॉक्टर एस आर रंगनाथन व दास गुप्ता। क्या हो जाएगा? डॉक्टर एस आर रंगनाथन व दास गुप्ता। अगला क्वेश्चन क्या है कि मेलविन डेवी ने सन अठारह सौ तिरासी में किस कॉलेज में पुस्तकालय अध्यक्ष के पद पर, पुस्तकालय अध्यक्ष के पद पर क्या किया था, कार्य किया था या अध्यक्ष पद पर कार्यरत थे? तो उसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा वो आपका ध्यान रखना। कई बार इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं आपके, तो वो हो जाएगा कोलंबिया कॉलेज। आज दस ही क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद कल करेंगे बाकी क्वेश्चन। अगला है, अगला देखो इस पॉइंट को ध्यान रख लेना है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं और मैं मेन मेन क्वेश्चन जो है वो उपलब्ध करवाता हूँ। और मिलान वाले पुस्तकालय अध्यक्ष दिवस कब मनाया जाता है? एक होता है पुस्तकालय लाइब्रेरी दिवस कब मनाया जाता है और एक होता है लाइब्रेरी वीक, लाइब्रेरी वीक। तो इन तीनों को ध्यान रख लेना। लाइब्रेरी वीक अब वो कब मनाया जाता है? चौदह से बीस नवंबर। कब? चौदह से बीस नवंबर। इसकी शुरुआत किसने की थी? तो सन उन्नीस सौ अड़सठ में। कब? सन उन्नीस सौ अड़सठ में किसने की थी? तो वो ध्यान रख लेना I L A ने, इंडियन लाइब्रेरी एसोसिएशन ने।
इसके बाद पुस्तकालय अध्यक्ष डे ये कब मनाया जाता है? तो 12 अगस्त। कब? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 12 अगस्त। 12 अगस्त को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत कब की थी? तो सन उन्नीस सौ चौरासी में। उन्नीस सौ चौरासी में किसने? I L A ने। और इसके बाद अपन बात कर लेते हैं कि पुस्तकालय दिवस यानी कि लाइब्रेरी डे, लाइब्रेरी डे कब से मनाया जा रहा है? सन उन्नीस सौ चौरासी से। ये भी किसके द्वारा? I L A के द्वारा। और कब इसका दिन आप कमेंट करोगे कि लाइब्रेरी डे है वो किस दिन मनाया जाता है, आप कमेंट करोगे। कब से शुरू किया था? सन उन्नीस सौ चौरासी से। किसने? I L A ने, इंडियन लाइब्रेरी एसोसिएशन, तेरह सितंबर। आगे बताओगे आप डेट डाट सारी बता देना उसका, क्योंकि जितना कुछ कमेंट में लिखोगे उतना कुछ ज़्यादा आपको याद रहेगा, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन है वो सभी को ध्यान रखने हैं। क्योंकि इसका मुख्यालय कहाँ था? नई दिल्ली। मुखर्जी कब आया, किस प्रकार से मुख्यालय चेंज होता रहा I L A का, वो सारी बातें अपने वीडियो में आगे बात करेंगे। क्योंकि यदि वीडियो में इसी में बात करने लग जाएंगे तो ये वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाता है और आगे के पॉइंट है वो आगे में ले लेंगे। अगला क्वेश्चन है जो कल के टॉपिक में रहेगा, कल का टॉपिक आपका रहेगा पुस्तकालय के टाइप, यानी कि जो पुस्तकालय की किस प्रकार के पुस्तकालय टाइप हो, पुस्तकालय, पुस्तकालयों के प्रकार कौन कौन से पुस्तकालय हैं, कि वैसा पुस्तकालय जो जनता के द्वारा और जनता के लिए संचालित हो क्या कहलाता है। आया हुआ एग्जाम में क्वेश्चन है। चार ऑप्शन देंगे, वैसा पुस्तकालय जो जनता के द्वारा संचालित हो और जनता के लिए हो, विशिष्ट पुस्तकालय, शैक्षणिक पुस्तकालय, सार्वजनिक पुस्तकालय और राष्ट्रीय पुस्तकालय। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? सार्वजनिक पुस्तकालय। सार्वजनिक पुस्तकालय होते हैं वो जनता के द्वारा संचालित होते हैं और जनता के लिए ही होते हैं। इनको अपन बात करेंगे कल के वीडियो में टॉपिक वाइज पूरा बात करेंगे कि सार्वजनिक क्या है, शैक्षणिक क्या है, शैक्षणिक कितने प्रकार से विभाजित किया गया है, विशिष्ट क्या है, किस प्रकार के पुस्तकालय को अपन विशिष्ट पुस्तकालय में शामिल करते हैं, जैसे जेल पुस्तकालय, औद्योगिक पुस्तकालय या किसी भी प्रकार की जो अन्य पुस्तकालय हैं उनको अपन किस में शामिल करते हैं, विशिष्ट, जो विशिष्ट शिक्षा प्रदान करने के लिए स्थापित किए गए होते हैं। अब अपन आगे वाले क्वेश्चन को बात कर लेते हैं। आगे वाला क्वेश्चन है, या आज का अपना लास्ट क्वेश्चन है कि विश्व ग्रंथालय विश्वविद्यालय का हृदय स्थल होता है, ये किसने कहा था? तो विश्वविद्यालय पुस्तकालय होता है वो विश्वविद्यालय का हृदय स्थल होता है, ये किसने कहा था? तो इसका कमेंट में आप आंसर मेरे को बताओगे, कमेंट करोगे और आंसर में आपको मेरे का आप बताओगे कि इसमें किसने कहा था। इसका एक क्वेश्चन और देता हूँ, ये तो व्यक्ति का नाम बताना है और दूसरा मैं आपको क्वेश्चन पूछता हूँ कि आयोग, तो दोनों ऐसे लिख के बताना, यहाँ पे तो व्यक्ति लिख के बताना और यहाँ पे आयोग। एक आयोग था और एक व्यक्ति था, जिन्होंने दोनों ने क्या कहा था कि कोई भी विश्वविद्यालय होता है उसका हृदय स्थल उसका क्या होता है, पुस्तकालय होता है। ये सीधी बात है, थोड़ा क्वेश्चन को घुमाया गया है। तो ये किसने कहा था, आयोग और व्यक्ति दोनों के बारे में आपको कमेंट करके बताना है। और इसके अलावा आपके कई क्वेश्चन है जो आगे मैं आपको बताऊंगा कि कोलकाता पब्लिक लाइब्रेरी यानी कि इक्कीस मार्च सन अठारह सौ छत्तीस, ये सारे क्वेश्चन अपन कल करेंगे। जैसे National library of blind and handicap Dehradun में स्थापित की गई थी, कब? सन उन्नीस सौ उन्यासी में। कब? उन्नीस उन्नीस सौ उन्यासी में, सात नौ उन्नीस सौ उन्यासी में स्थापित की गई थी। कहाँ पे? देहरादून उत्तराखंड में। तो ये क्वेश्चन अपन कल करेंगे कल के वीडियो में। तो आगे इसी प्रकार के वीडियो आपको मिलते रहेंगे। टेस्ट सीरीज है उसके लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, Rakesh baloda jhunjhunu. आप सर्च करोगे Rakesh baloda jhunjhunu प्ले स्टोर पे तो आपको एप्लीकेशन दिख जाएगा, वहाँ पे हमारा लोगो दिख जाएगा, उसको आप डाउनलोड कर लेना। वहाँ पे सारे टेस्ट सीरीज हैं, उसको आप परचेज करोगे तो अब क्या है कि हम धीरे धीरे उसमें मैटर अपलोड कर रहे हैं तो आप धीरे धीरे पढ़ भी लोगे। और यदि अपन जब बाद में परचेज करोगे तो क्या है कि सारा मटेरियल आपको एक साथ लगेगा कि इसमें मटेरियल बहुत ज़्यादा है, तो इसको आपको थोड़ा ध्यान रख लेना है। और इस प्रकार के आगे भी क्वेश्चन हैं वो आपको हमारी टेस्ट सीरीज में प्लस जो यूट्यूब पे एप्लीकेशन पे आपको मिलते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।